हलो फ्रेंस वेलकम बाइक आहिल टेक यूटूब चैनल आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक मोबाइल बैंकिंग एप्लिकेशन के बारे में जो कि बिल्कुल ही चेंज हो चुका है अब आपको इसका जो पूरा इंटरफे से इस एप्लिकेशन को अपडेट कर लेना है जब आप इसको प्ले स्टोर से अपडेट कर लेंगे तो फिर आपको यह जो नया वाला लुक है यह देखने को मिल जाएगा जैसा कि आप यहां पर देख पा रहे हैं यह कमर्सियल बैंक्स की तरह यहां पर इसका मोबाइल बै को मिल जाता है क्लोज मेनू को उपर हम क्लिक कर देते हैं यहां पर आप देख सकते हैं आपका उपर बैलेंस देखने को मिल जाएगा और यहीं पर आपको मीनी स्टेटमेंट का ओप्सन दिख जाता है जिस पर आप क्लिक करेंगे तो यहां पर अपना मीनी स्टेटमेंट च को यहां पर रिसेंट ट्रांजेक्शन जो है वह आपको देखने को मिलların मुहिन KD या फिर आप चाहे तो कोई भी डेट यहां पर डालके आप अपना स्टेमेंट को देख भी सकते हैं और डाउनलोड भी कर सकते हैं यह यह उप्षन आपको उपर इसमें देखने को मिल जाता है ठीक फंड ट्रांसपर के बाद करें तो आपको वीदिन IPBB यानि की इंडिया पोस्ट प्रिमिन बैंक से ही अंदर में ही अगर आप फंड ट्रांसपर करना चाहते हैं तो यह आपको यहीं पर मिल जाता है यह अपको पैसे अखने को मिल जाता है अदर बैंक से पैसे एप यहाँ अपको ऊपर सबसे पहले आपको देखने को मिल जाता है चलिए अब देखते हैं more वाले option पर क्लिक करेंगे तो fund transfer इसके एनने पे UPI के दोरा आप पैसा transfer कर सकते हैं manage benefit कर सकते हैं यह सब आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है उपर वाला जो fund transfer है यह 3 option जो दिया है इसमें ही आपको यह देखने को मिल जाता है UPI services की बात करें तो आपको fund transfer के बाद नीचे आपको UPI services का option मिल जाता है जिससे आप पैसे UPI से भेज सकते हैं किसी को request कर सकते हैं history check कर सकते हैं और QR code को scan करके भी आप यहाँ पे pay कर सकते हैं या फिर आप पे कोई request किया है तो आप वहाँ से approve करके उसे payment कर सकते हैं यह भी आपको option यहाँ पे देखने को मिल जाता है UPI services में ठीक है इसकी बात प्रेंस यहाँ पे my services का option मिलता है ठीक है UPI services के बाद नीचे my services का option मिलता है यहाँ से आप bill को pay कर सकते हैं ठीक है चले देखते हैं क्या क्या bill हम यहाँ पे pay कर सकते हैं बिल आप easily यहाँ पे pay कर पाएंगे मोबाइल पोस्पेट लैंड लाइन पोस्पेट एक्रिसिटी ब्रोडमें डीटी एज एल्पिस यहाँ पे आप हर तरह के bills यहाँ पे पे कर पाएंगे जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं यहाँ पे काफी ज़्यादा जो है कि भारत बिल पे क्या जो सर्विसेस है यहाँ पे पूरा दिया गया है जिससे आप किसी भी तरह का bill यहाँ पे पे कर पाएंगे पोस्ट ओपिस सर्विसेस इसका भी फायदा आप यहाँ पे उठा सकते है रुपे डेविट काड़् आपको यहाँ पे रुपे डेविट कार्ड माई सर्विसेस वाले ओप्जिंट में देखने को मिल जाता है व्यू काड डीटेल के उपर किलिक करेंगे पूरा अपना को मिल जाता है ठीक है इसके बाद गाइस यहाँ पर सर्विसेस का उप्षन मिल जाता है जिसमें भी आप देख सकते हैं अपने प्रोफाइल को आप मैनेज कर सकते हैं पैनकार अपडेट कर सकते हैं आधार को यहाँ पर लिंक कर सकते हैं इमेल अपडेट कर सकते हैं यह सब सा यहां पर दिया हुआ है इसके बाद तो आप बिल पेमेंट भी यहां से भी आप इसली कर पाएंगे यहां सभी तरह के बिल पेमेंट आपको देखने को मिल पाएंगे और नीचे यहां पे अलग से मेनू बटन दिया गया है इसके इन क्यूवर को तो इसका जो लूख है कुछ ऐसे आपको देखने को मिल जाएगा तो अभी तक आपके में ऐसा लूख नहीं देखने को मिल आप अपडेट कर सकते हैं प्लेश टोर से इस अप्लिकेशन को फिर आपको यह जो नया लूख है यह देखने को मिल जाएगा जो कि मैंने आपको दिखा दिया कि कैसे इसका लूख है और क्या क्या से इसमें दिया हुआ है मैदे मातरम